और आज कुछ खास चीज़ों की शॉपिंग भी होती है और ऐसी कुछ शॉपिंग क्याप्चर करने के लिए विश्वा मोहन इस पक्त दादर में है दादर की दादर एक दो चीज़ों के लिए बहुत खास जान जाता है फूलों की वहाँ पर बड़ी होलसेल मार्केट है फू फूलों की मंडी से आप हैं कैसा मौलेवा देखिए अगर मैंने यहाँ पर कई कारोवारियों से बात की है चाहे वो रिटेल के हो या होलसेल के हो उनको लगता है कि पिछले हपते के मुकाबले दाम इस बार जादा हो गया है लेकिन इस हपते में सबका यही कहना है कि घुल गुलाब के फूलों की महक इस बार कुछ जादा हो जाती है इस हबते में खासकर जादा हो जाती है हमारे साथ कुछ कारोवारी है रीटेल कारोवारी जो हैं पर गुलाब के फूल बेजते हैं और दादर की फूल मंडी है जहां पर कहा जाता कि सबसे सस्ता फूल मिलता है सर किस तरह के फ्रों की सबसे जाइधा आज के दिन में है बुलाफ के फूलों और किश ग्रूप के लोग किस उम्र के लोग जादा यहां पर आ रहे हैं मार्झ आम दिनों में दाम भी बड़े हैं क्या जनवरी के मुकाबले जो फरवरी के जू दाम है क्योंकि शाथियों का भी सीजन है और वैलेंटाइन का भी हपता चल रहा है वालेंटाइन ड mantabee ऐस तो क्या नहीं बड़ोतुरी होगे कि जनबरी के मुकाबले बढ़ोत। चलें जादा मुगरा मंगरा के दाम भी बड़े हैं जादी के तबर चल रहे हैं चलिसांद कुछ और कर वारी है यहां पर और फूल के कारूबारी की. तर आज की डिमांड किस तरह की है फूलों की? यह देखिए विश्वा जो है हमारे बाचीत कर रहे हैं फूलों के कारूबारी के साथ इस समय और वो बता रहा हैं कि गेंदे का फूल और गुलाब का फूल सबसे जादा बिकरा है लेकिन विश्वा अगर आप मुझे सुन पा रहे हैं या नहीं मुझे पता है नहीं लेकिन वाँ में विजडेबल मार्केट भी है तो जब आप अपनी वाइफ के लिए गेंदे का फूल या गुलाब का फूल लेकर जाएए कहीं गुबी का फूल लेकर बंच जाएए अगर वो सुन नहीं पा रहे हैं या इंट्रिस्टिंग होगा देखना कि आप फूल की कीमत क्या है हर साल ले तो वैलेंटनाइन जब पर पर बंच प्राइस पर जाएए करोबारी अल्रेडी बोल रहे हैं कि गुलाब के फूल सबस्यादा महेंगे हो गए है आज के दिन तो रेड रोज ही आपको दिन है